तो वहीं राजस्थान में भी साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर अब भाजपा अलर्ट मोड पर आ गई है। ऐसे में ज्यादा से ज्यादा वोटों की सेंधमारी हो, इसके लिए भाजपा पार्टी गहलोत सरकार के विफलताओं को दिखाने के लिए और अधिक से अधिक मतदाताओं तक केंद्र की योजनाएं पहुंचाने के लिए गहलोत सरकार के खिलाफ मोर्चे खोल रही है। और इसी के चलते भाजपा पार्टी ने नारी शक्ति सम्मेलन का आयोजन किया है। इसी के चलते चित्तौड़गढ़ में जिला अध्यक्ष मिट्ठू लाल जाट, विधायक चंद्रभान सिंह आक्या की उपस्थिति में भाजपा की ओर से नारी शक्ति सम्मेलन का आयोजन किया गया। वहीं भाजपा जिला अध्यक्ष मिट्ठू लाल ने सम्मेलन को संबोधित किया, जहां अध्यक्ष मिट्ठू लाल ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महिला शक्ति को मजबूत करने के लिए और लोकसभा साथ में राज्यसभा में तैंतीस फीसद आरक्षण लागू किया है, जहां पर केंद्र सरकार ने महिलाओं के लिए कई योजनाओं को शुरू किया है, जिससे कि महिलाओं की आर्थिक स्थिति मजबूत हुई है। ऐसे में संशोधन के अंदर चित्तौड़गढ़ विधायक चंद्रभान सिंह आक्या ने भी अपनी टिप्पणी दी, जहां उन्होंने कहा कि पिछले पांच वर्षों में जिस तरह से प्रदेश में महिलाओं और बालिकाओं के साथ अत्याचार और दुष्कर्म की घटनाएं सामने आ रही हैं, इसके साथ ही गहलोत सरकार के मंत्री शांति धारीवाल महिलाओं का अपमान करते हुए दिख रहे हैं। तो वहीं बता दें कि सम्मेलन को प्रदेश महिला मोर्चा उपाध्यक्ष प्रियंका मंडावत, प्रदेश महिला प्रवक्ता सरिता गेना, जिला महामंत्री रघु शर्मा, चित्तौड़गढ़ पंचायत समिति प्रधान देवेंद्र कंवर, भदेसर प्रधान सुशीला कंवर सहित महिला मोर्चा के अन्य पदाधिकारियों ने भी संबोधित किया और नारी शक्ति से जुड़े अपने विचार साझा किए।